राम राम प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत अपने Formnotice यूट्यूब चैनल के ऊपर भी। इस वीडियो के अंदर बात करेंगे भाई हरियाणा CET जो आप लोगों के लिए 2023 के अंदर जो भी वैकेंसियाँ निकलने वाली हैं भाई, और इसके अंदर जो ग्रुप_D का एग्ज़ाम होगा भाई उसकी एग्ज़ाम डेट क्या रहेगी, और जो ग्रुप_D है भाई इसके नए फार्म भरने का जो पोर्टल है उसके बारे में इस वीडियो के अंदर पूरी डिटेल से बात करेंगे दोस्तों। और जो आप लोगों को भाई एक्स्ट्रा नंबर मिलते हैं, सोशो इकोनॉमिक्स के जो नंबर मिलते हैं वो नंबर अब आप लोगों को मिलेंगे या किन को मिलेंगे और किस प्रकार से आप लोगों को नंबर हैं जो वो मिलेंगे भाई, उसके बारे में इस वीडियो के अंदर डिटेल डिटेल से बात करेंगे। यानी कि जो एक्स्ट्रा नंबर मिलते हैं आप लोगों को अब की बार उनके अंदर थोड़ा सा रूल चेंज किया गया है, क्या है वो रूल उसके बारे में भी बात करेंगे दोस्तों। वीडियो को लास्ट तक देखना और अपने चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों। और जो ग्रुप_D है भाई इसका पोर्टल है, यानी कि इसका फार्म भरने का जो लिंक है वो कहाँ पर मिलेगा उसके बारे में भी आप लोगों को पूरी डिटेल से बताएंगे दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करना। अब बात कर लेते हैं भाई जो एक्स्ट्रा नंबर है उनके बारे में, उसके बाद बात करेंगे भाई एग्जाम डेट और जो नए फार्म भरवाने हैं भाई उनके बारे में। तो प्यारे साथी यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं भाई जो ग्रुप_D की भर्ती भाई उसके अंदर एक नया फैसला लागू किया गया है भाई हरियाणा सरकार या HSSC बोर्ड के द्वारा भाई सामाजिक आर्थिक अंक के जो आधार के अंक हैं वो भी बाहरी युवाओं को भी मिलेंगे। यानी कि पहले बोला गया था कि भाई जो हरियाणा से संबंधित होगा, यानी कि जिसके पास हरियाणा का डोमिसाइल होगा या जिनके पास फैमिली आईडी होगी भाई उनको ही जो सामाजिक आर्थिक अंक के 5 नंबर थे भाई वो मिलते थे। लेकिन अब की बार जो फैसला है वो चेंज कर दिया गया है। नोटिफिकेशन निकालने से पहले ये मामला है जो वो चेंज कर दिया गया है, क्योंकि खट्टर साहब ने कई बार बोला है कि जो चीज़ें हैं नोटिफिकेशन जारी होने के बाद उन चीज़ों को नहीं बदल सकते। अब की बार इन्होंने ये पहले ही नियम बना दिया है नोटिफिकेशन लागू होने से पहले ही कि जो सामाजिक आर्थिक अंक के अंक हैं वो 5 अंक आप लोगों के साथ साथ अब जो बाहरी स्टेट के बच्चे आप लोगों के यहाँ पर फार्म भरेंगे भाई उनको भी उन नंबरों का जो लाभ है वो दिया जाएगा दोस्तों। ये बातें हैं जो अब की बार सामाजिक आर्थिक अंक के आधार पर लागू की गई हैं। यही जो मामला है ये फिर से लागू कर दिया गया है भाई। राज्य में ग्रुप_D की भर्ती में सामाजिक आर्थिक अंकों के अंकों के लिए राज्य का ही मूल निवासी होने की शर्त सरकार ने हटा दी है। इसे लेकर राज्य सरकार की ओर से पहले ही घोषणा की जा चुकी है। अब इसकी अधिसूचना भी जारी कर दी है। इसमें क्या है कि ग्रुप_D की भर्ती में हरियाणा का होना कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आप बाहर से संबंधित हैं तो भी अगर आप लोगों के घर में नौकरी नहीं है तो आप लोगों को उसके 5 अंक हैं जो वो दिए जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों भाई जो बाहरी स्टेट के विद्यार्थी हैं उनको भी अब 5 अंक हैं जो वो दिए जाएंगे भाई, उनका लाभ है जो वो दे दिया जाएगा। उसके ऊपर अब हरियाणा सरकार ने मोहर लगा दी है भाई, क्योंकि ग्रुप_D की भर्ती आने वाली हैं। और ये बहुत सरासर गलत है, क्योंकि हरियाणा के अंदर बोला गया था भाई जिसकी फैमिली आईडी के अंदर इनकम है जो वो एक लाख अस्सी हज़ार से नीचे मिलेगी उसको ही पाँच नंबर दिए जाएंगे। लेकिन अब भाई बाहर के जो बच्चे हैं उनकी फैमिली आईडी नहीं है, उनकी इनकम का नहीं पता चलेगा कि भाई उनके परिवार में कितनी इनकम है, क्या कुछ है। तो ये सरासर हरियाणा सरकार का गलत फैसला है। अगर हरियाणा सरकार ये चाहते कि भी बाहर के ही लगाने हैं तो सरासर बोल दो कि हमने फार्म ही नहीं भरवाने, तो इसमें क्या लफड़ा है भाई। तो यहाँ पर बहुत बड़ा धोखा है जो हरियाणा के विद्यार्थियों के साथ किया जा रहा है दोस्तों, क्योंकि अब जो आप लोगों का हक था पाँच नंबर का, अब वो बाहर की बच्चों को भी देने का फैसला किया गया है। अब जो दोस्तों हरियाणा के अंदर भाई जो ग्रुप_D है उसके नए फार्म हैं वो भाई अब जून, मई जून महीने के अंदर आप लोगों के लिए पोर्टल है उसको ओपन करने का जो काम है वो किया जाएगा। यानी कि जून महीने के अंदर आप लोगों से फार्म भरवाने के लिए पोर्टल को ओपन किया जाएगा। आप लोगों को दस से पंद्रह दिन का ही टाइम मिलेगा। इस टाइम के अंदर आप नए फार्म है जो वो भर सकते हैं, कैटेगरी चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जिसकी कुछ भी गलती है उसको ठीक कर सकते हैं, नया फार्म भर सकते हैं। और जो जून के अंदर आप लोगों से भरवा लिया जाएगा। उसके बाद आप लोगों के लिए सितंबर से अक्टूबर महीने के अंदर भाई, सितंबर से अक्टूबर महीने के अंदर आप लोगों की परीक्षा है जो वो ली जाएगी। और उसके बाद भाई दिसंबर दो हज़ार तेईस के अंदर आप लोगों को ज्वाइनिंग करवाई जाएगी, क्योंकि दो हज़ार चौबीस में इलेक्शन है। इन चीज़ों को देखते हुए बहुत जल्द आप लोगों के लिए भर्तियों का पिटारा है वो खोला जा रहा है। नहीं तो तीन से चार साल बीत चुके हैं भाई हरियाणा के अंदर अभी तक कोई वैकेंसी नहीं आई थी। लेकिन जैसे ही इलेक्शन का टाइम नज़दीक आया तो वैसे ही आप लोगों के लिए परीक्षा, अ, एग्ज़ाम के लिए या आप लोगों की जॉब के लिए पिटारा है जो वो खोल दिया गया है। हरियाणा सरकार की तरफ से लगभग सत्तर से अस्सी हज़ार पदों के ऊपर आप लोगों को भर्ती किया जाएगा दोस्तों। और जून महीने के अंदर आप लोगों के लिए पोर्टल ओपन करने का जो काम है वो किया जाएगा। Thank you दोस्तों।